17 देखो कह रहा है किसी चारगाह के बीच में गड़े खोटे से एक गाए 28 मिटर लंबी रसी से बन दी है तो वह कितने छेतरे फल का की घास चर सकती है माली जी यहाँ पर एक खोटे से बांद दीए किसी गाए को किसी चारा गाह में जहाँ पर घास उगा हुआ है ठीक है चलिए को आप यहाँ देखो अगर मैं इसकी रसी की लंबाई 28 मिटर लो तो वह 28 मिटर चारो तरफ से चरप आएगी यानि कि यहाँ पर 28 मिटर 28 मिटर एजे त्रिज्या आजाएगा आपके बृत का समझेगा ना अगर मैं यहाँ बांदता हूँ अगर 28 मिटर रसी है तो गाए चारो तरफ 28 मिटर चाथा आएगी एक बृत का निर्वान हो जाएगा वहाँ पर ठीक है चलिए यानि कि यहाँ पर आपका त्रिज्या जो होगा त्रिज्या वही रसी की लंबाई हो जाएगी 28 मिटर तो गाए द्वारा चरे हुए छेत्र का छेत्र फल चेत्र का छेत्र फल क्या हो जागा फर्मला तो वही पाई रसक्वाइ लगा जाएगा पाई के जगपे आप 22 बटा साथ रख दो गुना में 28 और गुना में 28 आर के जगपे वसा नमा